Plasma का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Plasma जो है एक ऐसा वर्ड है जिसके बहुत सारे मतलब निकल सकते हैं और इसमें हमें ये देखना होगा कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं, तो उसी हिसाब से इसका मतलब जो है हम निकालते हैं। अगर हम Physics की बात करें तो Physics में Plasma जो है वो फोर्थ स्टेट को कहा जाता है। तो इसको थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। In physics plasma refers to the fourth state of matter distinct from solid, liquid and gas. यानी कि जो अभी मैंने आपको बताया कि ये फोर्थ स्टेट होती है, सॉलिड, लिक्विड और गैस से अलग जो एक स्टेट है उसको हम Plasma स्टेट कह सकते हैं। Plasma is an ionized gas composed of positively and negatively charged particles such as ions and free electrons. यानी कि जो Plasma है वो आयोनाइज्ड आयोनाइज्ड गैस होती है जो पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज्ड जो पार्टिकल्स हैं उनसे बनती है और इसमें जो है आयंस भी होते हैं और फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं। It is often created at high temperatures और by applying a strong electric field to gas. इसे जो है वो हाई टेम्परेचर पर और जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड है उसको क्रिएट करके बनाया जाता है गैस में। और plasma is also known for its ability to conduct electricity and respond to magnetic fields. इसको जो है वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने के लिए और मैग्नेटिक फील्ड को रिस्पॉन्ड करने के लिए जाना जाता है। इसके अलावा जब हम खून की बात करते हैं, ब्लड की बात करते हैं, तो उसमें भी जो Plasma है वो अलग चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि in the context of biology and medicine plasma refers to a yellowish fluid component of blood. यानी कि खून में पाया जाने वाला एक येलोइश कंपोनेंट होता है जिसे Plasma कहते हैं। Blood plasma is the unique part of the blood that remains after cells. तो Plasma जो है वो खून में भी पाया जाता है। इसके अलावा जब हम डिस्प्ले टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो आपने कई बार सुना होगा ये Plasma टीवी है। तो Plasma टीवी आजकल तो कम हो गए लेकिन पहले बहुत आते थे। तो Plasma जो है एक डिस्प्ले टेक्नोलॉजी का भी नाम है, यानी कि plasma is also a term associated with display technology, specially plasma displays और plasma TVs. This device use small cells filled with a gas, typically a mixture of neon and xenon, that is electrically charged to create ultraviolet light. यानी कि अल्ट्रावायलेट लाइट को क्रिएट करने के लिए जो इन दो गैसों का इस्तेमाल किया जाता है, तो इस टेक्नोलॉजी पर जो डिस्प्ले काम करती है उसको Plasma टीवी कहते हैं। यानी कि आजकल तो जो एलईडी, एलसीडी बड़ी स्क्रीन आ गई हैं, लेकिन उससे पहले जो है बड़ी स्क्रीन के जो टीवी होते थे वो इनसे थोड़े मोटे होते थे और उनको Plasma टीवी कहा जाता था। तो इस तरीके से Plasma के कई मतलब निकल सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।